इंटरनेशनल ब्रीज और तुम्हें देखकर तो ऐसा लगता है कि तुम्हें मुश्कुराना ही नहीं आता तुम्हारा चैरा क्यों लटता हो मैंने तुम्हें मुश्कुराने के लिए कहा है मुश्कुराओ ये हुई ना बात लेकिन तुम्हें देखकर ऐसा क्यों लगता है कि तुम जबर्दस्टे मुस्कुराती है भाई लेना एकदम नैच्वरी दो इचे आइटाश चलो मुस्कुराओ मुस्कुराओ अब तुमें मुस्कुरा हट कि प्रेनी के लिए बेजना पड़ादा है अम्नी अबू कहां गये है बताओगी मुछी नहीं माने है विजन कहां गये है तुमें पता है तुमें पता है शाम को अबुचान तुमारे घर दे है तुमारे अपने घर तुमारे अपने घर के लिए गुलाया तुमें पता है वो क्या बात करने वाले हैं पता है नहीं मुझे नहीं मालू पर मुझे मालू वो तुमारे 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 दलाग के बारे में बात करना चाहते हूं झाल लोडना तरर फटाल से कृमना प्राव बत्राव मैं... समय करेखंग आप... नहीं एंग, जो भी फ़त्राव कि जुड़ सेंडे हैं... यह लोगाओंग तार्राव गाएंग, यहाँ धिकार दो एंग लोगाराव दो एंगा, यहाँ है कि अए रहाँ है। वालेकम असलाम पर्माईए क्या बात करने हैं कौन से बात करने के लिए बुलाया है आपने अजाद रहू हूं मैं मेरे मस्लख रच्ट है कुल अर्गिस कभी किसी से अदावत नहीं है अब महर्ज यह जानना चाहती है यह आखिर यह दुश्मनी कब तक चली हम चाहती है इस मस्लख को हमेश्टा हमेश्टा के लिए बात्म कर दिया जाए चाश यह सवाल आपने मुझ से पहले पूछा होता है देखे भाई जानना हर बात वक्त पे शुरू होती है और वक्त पे खत्प होती है अब सवाल खड़ा हुआ है तो बताए क्या चाहते हैं आपको यह अदावत यह नफरत कैसे खत्प हो सकती है इस तोठी पर मैं अपना करदा चाहता था इस सारी जायदात का मालिक मैं बनना चाहता था ठीका आपने जिस जायदात को हासिल करके आप हुकूमत करना चाहते था वो जायदात को हमने आपसे छिलनी है हाँ यह बात आज तक मेरे दिल में नश्तर की तरह चुबा हुआ है क्योंकि मैंने कभी हारना नहीं सेखा और मुझे शिकस्त देकर वोई समझाता नहीं होगा अपस्त यहां शिकस्त और पते की बाते नहीं हो रही है हम से ज़िए जानना चाहते हैं कि समझाते की जिए तुमारी क्या क्या चप्शें है बस तो शर्तों बस समझाता किया जा सकता है और मेरे पहली शर्त ही यह है कि मेरे खिलाब जो मुकर्दमे दार हुए है यह वापस लिया जाए और सारे सबूत मेरे हवाले किये जाए क्या यह सब कर सकते हैं आप हमें आपकी यह शर्त मनजूर है और मेरे दूसरे शर्त यह है कि मैं आदी जाएदात से तसलिक कर लूँगा लेकिन आपकी पूरी जाएदात का आदा हिस्ता होजे चाहिए और मेरे दूसरे शर्त यह है कि मैं आदी जाएदात से तसलिक कर लूँगा लेकिन आपकी पूरी जाएदात का आदा हिस्ता होजे चाहिए इस जाएदात से आपको एक खूती कौड़ी भी नहीं मिलेगी इस घर को लूट कर भी आपको तसलिक नहीं मिली और आपने जो हमारा कुछ तेनी खजाना लूटा है अभी तो मुझे आपसे वो भी वापस लेगा है यह खाब है तुम्हारा अल्द्वश और यह ऐसा खाब है कर अभी पूरा नहीं होगा यह मेरी लगजदिश का नतीज़ा है सब कुछ वापस लेने में तुम्हार प्राम्याब होगा है प्राम्याब है अब इतना वादा जरूर कर साथ जिस भर की जैदाद पर पहला तुम्हारा कि इतना हक्ता तुम्हां पुर्मे देंगे आभुजान जिस तरह से जैदाद का बठवारा होना चाहिए उसी तरह से इसका बठवारा आप कर दीजिए लेकिन हाँ हमारे पुष्टैनी खजाने का बठवारा भी चार हिस्सों में होना चाहिए इन्हें पूछ दीजिए क्या इन्हें ये शर्त मनजूर है न मुझे इनकी शर्त मनजूर है और नहीं तुम्हारी समझे तुम्हारा क्योंकि अक्बर जो चाहता है उसे हासल करने की कुवट अक्बर रखता है अक्बर भाई कुवट तो हम भी रखते हैं अगर हम चाहे तो किसी को भी खाक में मिला सकते हैं ये तो अबुजान ने हमारे हाथ बान रखे हैं बस तो अपने हाथ खोल लो तुमजगे लेकिन एक बाप का ख्याल रखना जिसका मा की बहन भी है जिसे हमारे घर में बहु का तमगा मिला हुआ है उसकी जिन्देगी किस किनारे लगेगी इस बाप का ख्याल जरूर रखना तुम अकपर भाई एक बात का ख्याल आप भी रखेगा अगर सोहा के साथ किसी भी तरह की बस्तुलूकी हुई तो कारूं का रंग तो आप बाद में देखेंगे पहले मेरा रंग देखेंगे आप सोहा आपके घर में है इस बात की धंकी मत दीजेगा क्योंकि हम भी इस बात की कुवद सकते हैं कि हम अब इस सोहा को पाल भी सकते हैं और उसकी जिन्दीगी को आबाद भी कर सकते हैं अगर आपको कुछ करना ही है तो सोहा और साहिल के तलाक के बारे में सोचिए क्योंकि हम भी यही चाहते हैं कि सोहा उस घर में नहीं रहे जावत जी सही क्या हो? क्या बात हुई वहाँ? गोलो चाहते हैं कि मैं अपना आदा हिस्सा लेकर इस रखीबत को खत्रों करतों और उसके एवज में बोलो कुछ तैनी जादाद में से भी हिस्सा लेना चाहते हैं ये फूर समझ रखा मुझे गोलो संजोता करना चाहते हैं अबू कि आपका मज़ाख उडाने के लिए उलाय सब्सक्राइब नहीं चाहते हैं वे बात ने लेकर मैं उन्हें बता हुआ कि जाइदाद वापस कैसे लिजाते हैं तो हां के बारे में कोई बात हुई वहां दरसल सोहा को लेकर शारा मुझे ऐसा लगता है कि उस घर में सब की सूच अलगा है तो अलग अलग सूचते हैं श अगर उनके दिमाग में तलाक की बात होती तो शमा सोहा को यहाँ छोड़ने नहीं आती लेकिन फिर भी उस घर में तलाक के मन्सुवे बनाई जरूर जा रहे हैं अगर आसा नहीं होता तो लॉटने वक्त अजगर मेरे सामने यह नहीं कहता कि जाये तलाक के तैयारियां की और तो बात तलाक तक पोश्चने वादी है मालो में इसलिए आने कहान है कि उस घर में सब के सूच अलगा लेकिन तुरूर मैं एक बात देखिए वो क्या वो यह कि सोहा ने उस घर में अभी तक यह नहीं बताया कि हमने उसके साथ इस घर में कैसे सुलुक किया अगर उलो को यह बात पता चल जाए तो शायद यह बात सचमश तलाक तक पहुच सकती है लेकिन यह बात महा तक पहुची कैसे अगर सोहा को हर वक्त इसलिए डरा कर रखता हूँ ताकि उसकी कभी हमत ना हो हमारे खिलाफ जाने की हाँ साही अगर सोहा को इसी घर में रखना हो तो उसे इसी तरह से दबा कर रखना होगा और इस बात कर भी खैल रखना हो कि बात तलाक तक पहुची तो बात ज़गर जाएगी यह तलाक नहीं होना चाहिए पिगलगी है समाने के लिए का सकता है रिशी कि एक बाहर की लड़की तुमारी जिंद की बताखिलों होती तुमारी पर्सनल लाइव में हस्तक शेप करती है तुम्हें कहते है कि अपने पतनी को तलाख देखो यह कहने की हिम्मत उसे किसे देख्षक? तुमें इन दीए न उसे इसे? इम्मत चाहे किसी ने भी दी हो लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे पल्लवी को नहीं ठुकराना चाहिए तो मुझे भी ऐसा लगता है कि आपको गौतमी को नहीं ठुकराना चाहिए पल्लवी का क्या है वो तो कहीं भी रह लेगी पल्लवी उसका क्या हो रिशी, यही सोचकर तुमने गौत्मी को इतना आगे बढ़ा दिया है कि वो हमारे खांदान की इज़त को चैलेंज कर रही है हम सब को चैलेंज कर रही तुम जाद रखना है बेटा कि वो अकबर के साथ मिलकर ये सारा खेल खेल रही ताकि हम जुक सके मजबूर हो सके तूट सके रिशी अगर मजबूर करने के इलावा किसी के पास कोई रास्ता नहीं होगा तो आद्मी क्या करेगा अगर इंसान को उसका हक नहीं मिलेगा तो उस हक को पाने के लिए वो किसी भी हक तक जा सकता यानि मैं तुम्हारे इस पैसलेट को अंतिन पैसला समय तुम गौत्मी को अपनी जिन्दगी से दूर नहीं करो यह तो आप भी अच्छी तरह से जानते हैं कि आप सब लोगों ने इतनी कोशिशें की लेकिन आप लोग गौत्मी को इस घर से बाहर नहीं निकाल पाए तो मैं उसे जिन्दगी से कैसे निकाल सकता हम? मुझे इस घर के मान समान और इज्थ की चिंता है निशी अगर तुम्हे इस घर के मान समान इज्थ की चिंता हो तो शय तुम इयकाट यारकाट कभी ना करने जल्की है पिगलगी है जमाने के लिए सोछ रहे है सोच के बारे में सोच रहे है उसकी जिंदगी किस किनारे लगेगी किसी को भी नहीं पता अल्ला पर अध्मार को ओ वो सब ठीक करेंगा गुजरे हुए वक्त को तो वो भी वापस नहीं लासकता दा मन selves लगे हुए दागों को वो भी नहीं धो सकता अल्ला पर यकीन भी तो इसी दाइरे में रहकर किया जाए है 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 कि एब अपर जाते हैं और तुम भी से अले से नों की हुई है जब कि सिंदगी की हकीकत तो यह है, कि सिंदगी कभी नहीं थंगती, सिंदगी तो यूहीं चलती रहती है, नहीं उसके रास्ते थंगते हैं, एक रास्ता छूडता है, तो अल्ला दूसरा रास्ता बना के देता है, है छोड़ो, हम कोई दूसरी बात करते हैं, वैसे, एक बात बताओ इस घर में सब को खुश करने का कोई अच्छा तरीका है जैसे कि कोई जलसा मनाए सब लोग एक साथ खुशिया मनाए जिसे एद के दिन मनाते हैं जलसे के लिए वजा होती है और खुशियों के लिए वजा होती है और मैं तुमसे उन खुशियों की वजा की बात कर रहा हूँ जरा सोचो कुई ऐसी वजा जिससे इस घर के हर शक्स के चेरे पे उसको राट आजाए ऐसी क्या वज़े हो सकती है हो तो सकती है बताओ मैं जरा सोचो अगर घर में सब को ये खुशकबरी सुनने को मिज जाया कि घर में एक नन्ना मुन्ना मैमान आने वाला है तुम मा बनने वाली हो तो सोचो घर में सभी लोग कितने खुश होंगे अब इसमें धत्की क्या बात है अब तो हम शादी शुदा है और बात सलीके से कर सकते हैं